एलो श्टुडेंट्स वेलकम तो यू ओल इन्डिया में इनका बॉर्ण हुआ था और अमेरिकन की इनोंने सीटिजन ले ली थी यानि नागरिकता ले ली थी वहां की और वहीं पे वो रहती थी और वहीं से वो स्पेश में गई थी ठीक है कल्पना चावला कल्पना चावला जो भारत में पैदा हुई थी भारत में भी हमारी हर्याना स्टेट में और करनाल डिस्टिक में ठीक है वेर वाज कल्पना चावला बोर्न कल्पना चावला का जनम कहा हुआ था और वाई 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 इसी काल्ड एन इंडियन अमेरिकन उनको इंडियन और अमेरिकन देखो इंडिया भी अलग कंट्री है और अमेरिका भी अलग कंट्री है इंडियन भी कहा जाता और अमेरिकन भी उनको इंडियन अमेरिकन कहा जाता है क्यों विकोज क्योंकि C went to USA वो USA गई थी and became its naturalized citizen और वहां की वो citizenship उन्होंने ले ली थी यानि वहां की नागरिकता ले ली थी question number second देखे when and why did C go to the USA वो USA में कब और क्यों गई who did C marry और उसने किन से साधी की ठीक है जो paragraph 2 और 3 में आपका answer मिलेगा book में तो C went to USA after completing a bachelor of science जिसको हम बोल देते हैं B.S.C. ठीक है B.S.C. यानि bachelor of science की डिगरी पूरी करने के बाद किसमें इन एरोन नियूरिटिकल इंजीनियर जो विमान की होती है ना विमान की इंजीनियर उसमें एरोनोटिकल इंजीनियर करके for pursuing master degree master degree यानि M.A. ठीक है M.A. नहीं होगी science में तो M.S.C. होगी M.A. होता है master of art और M.S.C. होता है master of science ठीक है ना तो वो science पढ़ रही थी क्योंकि उन्होंने B.S.C. कर ली थी bachelor of science की डिगरी इंडिया से ले ली थी और higher degree के लिए यानि किस के लिए master degree लेने के लिए वो कहां पर गई थी USA में गई थी C married flight instructor Jean Pierre Harrison तो वहीं पर उन्होंने एक किस साथी की flight instructor से जिनका नाम था Jean Pierre Harrison ठीक है अब question number 3 देखें How did she become an astronaut? वो astronaut कैसे बनी? What gave her the idea that she could be an astronaut? और किसने उनको idea दिया कि वो एक astronaut बन सकती है यानि अंत्रिक शात्री बन सकती है वो अंत्रिक शात्री कैसे बनी और किसने उनको idea दिया ठीक है ये question है आपका answer कैसे लिखोगे देखो After qualifying as a pilot, pilot के बारे साथ qualify करने के बाद चावला apply to N.A.S.A. देखो ये N.A.S.A. ये काफी बड़ी institution है जिसकी full form है इसकी full form है बाकी वो आपके paper में नहीं आएगी आपको सिरफ ये करना है N.A.S.A. न.A.S.A. आप याद रखोगी आपने काफी movies बगार में भी देखा होगा नाचा कंपनी में जो भी इस पेपर आपको ये करना है न.A.S.A. न.A.S.A. आप याद रखोगी आपने काफी movies पेस में भेजते हैं सटल वगयरा ठीक हां तो कलपना चावला ने अपलाई किया N.A.S.A. के लिए सपेस टल पेस यानि सपेस पर जाने के लिए जो सटल प्रोग्रम होते हैं उसके लिए सटल प्रोग्राम के लिए उन्होंने न.A.S.A. में पाइले ट करने के बाद, qualify करने के बाद आजे पाइलेट क्वालिफाई होने के बाद उन्होंने कल्पना चावने ने अपलाई किया नासा में इसके लिए स्पेश शर्टल के लिए स्पेश शर्टल प्रोग्राम के लिए सिवाज फर्स्ट हायर आजे रिसर्च साइंस एट नासा ठीक है वह सबसे पहली थी ढरिसर्च के लिए होता है किसी के बाद में सांडळ चांड भी करणा खोज करने के बाद में साइंटिस्ट के रूप में नासा में उनको फर्स invari ही याच था इन 1904 में शी वाज स्टीड ड़ेनि communist केfight ध्रट्रीन 2 2 च्रीनिक के लिए उननको स्ट्रीग recommend थानासा में वो 1994 में इट वाज हर सक्षेस एजब पाइलेट उनकी सक्षेस थी जो पायलेट के रूप में सबसे पहले विच गेव हर दा आईडिया धाट सी कूड बीकम एन ऐस्ट्रोनेट और पाइलेट के बारे पाद सक्षेस्पुल होने के बाद पाइलेट में successful होने के बाद as a pilot successful होने के बाद उसकी success से उसकी सफलता से as a pilot successful होने के बाद सफल होने के बाद उनको आइडिया आया कि वो एस्ट्रोनाट बन सकती है ठीक है उस सफलता नहीं उसको motivate किया idea दिया आप question number four देखें why sorry what abilities must an astronaut have एक astronaut में यानि एक अंत्रिक शात्री में कौन सी ability must है जरूरी है सबसे जादा जरूरी है according to journalist journalist होने के साथ जर्नलिस्ट के अलावा जर्नलिस्ट ने विगयापन चापा है ना उसके लिए जरूरी होने चाहिए ठीक है तो यह आपके paragraph six में आपने देखा होगा बुक में according to journalist journalist के अनुसार it takes enormous ability to be an astronaut astronaut में काफी enormous ability होने चाहिए जैसे an astronaut must know a lot of about everything उनको हर चीज में everything हर चीज के बारे में उनको knowledge होनी चाहिए जरूर कहां से from biology biology से लेकर यानि जीविगान से लेकर to astrophysics at astrophysics से लेकर to aeronatical engineer at aeronautical aeronautical engineer होता है जो विमान वगरा होते ना उसकी engineer करना ठीक है उसके बारे में जीविगान से लेकर astrophysics और astronomical engineer में के बारे में मतलब हर अक्षेतर के बारे में उसको knowledge होने चाहिए जो अंतरिक शात्री होता है किसके अनुसार journalist के अनुसार ऐसी बाते कि इस ने कहीं जरने इन डिस एज ओफ सूपर स्पेशलाइजेशन और जो आज कल जो एज चल रही है जो यूग चल रहा है स्पइस्टों इस्टों आटें साइक्लोपीडिया पर देखाम एक है जैसे डिक्स्नरी होती है सब्सक्राइब गोर्स ऐसे इन साइक्लो पेडिया पर हम जांच मिलता है इनसाक्लोपीड लिजह तो है ओने चाहिए Assertronaut बनने के लिए अब नाइस्ट कोशन देखें describe Kalpną Chaola's first mission in space अब आपने describe करना Kalpna Chaola's first mission क्या था space में जाने के लिए ठीक है तो answer कैसे लिखू गया Kalpna Chaola's first mission was in space shuttle Columbia तो कोन सा था Columbia Space shuttle कोन सा था it was 15 days पंदरह दिन, 16 हावर, 16 गंटे और 34 मिनट्स का वो रही थे During This Time, इस टाइम के दौरान, शी वेंट अराउंड आर्थ वो आर्थ पे कितने बार, कितने टाइम सु अचने ट्रावल किया 252 टाइम सु ने ट्रावलिंग की 1.45 मिलियन किलोमेटर कि इतने मिलियन किलोमेटर हो ठीक है दा क्रिव क्रिव होते हैं जो उसके साथ में जो नौलिजेबल मैन होते हैं उनको बोलते हैं क्रिव यानि जो उसके साथ ही परफॉर्म्ड एक्सपेरिमेंट्स सच आज पोलिनेटिंग प्लांट्स टू अब्जरब फूड ग्रोथ इन स् स्पेस पे यह सारी चीजें उन्होंने क्रिव में यानि जो उनकी बंगती मतलब जो ग्रूप था उनका गया था उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किया जैसे पोलिनेटिक प्लांट्स पे और यह उप्जरब करने के लिए कि फूड ग्रोथ होता है स्पेस में ठीक है इट ओल जो मैटल है धात हुए है उसको स्ट्रोंगर बना जाए और जो कंपूटर है कंपूटर की जो चिप डालते हो ना कंपूटर में वह चंपूटर की चिप को और फास्ट बना जाए उसके लिए वहां पे एक्सपेरिमेंट किये गई इट वाज ओल डन फोर प्राइस आप्रा अमेरिका में जैसे हम इंडिया में रूपेज में मापते हैं ना सोरी एक सेकें जो इंडिया की करन्सी है वो रूपीज है कोई भी करन्सी कटी करते हैं तो रूपीज में लेकिन अमेरिका में डोलर होते हैं जैसे हमारे रूपया होते हैं ऐसे अमेरिका में डोलर होते हैं तो 56 million dollar का खर्च हुआ था, ठीक है, question number six, देखें, what does कलपना चावला say about pursuing a dream, dream के पीछे दोड़ना के बारे में कलपना चावला क्या कहती है, do you agree, क्या आप agree हैं with her, उसके साथ, यानि जो बाते उन्होंने कही हैं, आप क्या उनके साथ agree हूँ, that success is possible, कि success possible है, ठीक है, तो देखें answer कैसे लिख हूँ गया, कलपना चावला said that, the path from dream to success does exist, कि कलपना चावला ने बिताया कि, जो रास्ता dream से लेकर successful तक है, वो अस्तितव में है, one need to have the vision to find it, और परतेक में जिसको अपना लक्षे प्राप करता है, उनको क्या करना है, vision करना है, यानि उन्सको देखना है, उसको डूढ़ना है, find, उसको डूढ़ने के लिए एक vision करना है, and the courage to get into it, और उसके लिए साहज जुटाना है, और yes, success is possible, और हाँ, success क्या है, possible है, success संभव है, यानि success जुरूर मिलेगी, हमें उस रास्ते को खोजना है, ठीक है, और उसको उसके लिए साहज जुटाना है, ठीक है, तो यह आपके question and answer थे, I hope आपको समझ में आये होंगे, अगर एक बार में ना समझ में आये,